Hello everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. तो दोस्तों आज के वीडियो में शुरू करते हैं 21 अगस्त 2021 के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के साथ भारत ने कोंकण नौसेना अभ्यास को पूरा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ब्रिटेन के साथ। याद रखना कि भारत और ब्रिटेन के बीच में ये जो कोंकण नौसेना अभ्यास होता है इसकी शुरुआत 2004 में हुई थी, ठीक है, और इसका आयोजन 2021 में रहा इंग्लैंड। और भारतीय जहाज जो कोंकण एक्सरसाइज में भाग लेने के लिए इंग्लैंड गया था उसका नाम है I N S तबर। अब मैं आपको कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण मिलिट्री एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगा जो कि परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न अक्सर पूछे भी जाते हैं। देखिए, एक नौसेना अभ्यास है वरुण, जिसे भारत करता है फ्रांस के साथ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। भारत और श्रीलंका मिलकर एक थल सेना अभ्यास करते हैं जिसका नाम होता है मित्र शक्ति। भारत और इंडोनेशिया के बीच में एक नौसेना अभ्यास है जिसका नाम है कारपेट। और अगर प्रश्न आया कि अल नागाह नामक जो थल सेना नौसेना अभ्यास है, ये थल सेना अभ्यास है, मिलिट्री एक्सरसाइज है, तो इसे करता है भारत ओमान के साथ। भारत और बांग्लादेश मिलकर करते हैं संप्रीति नामक एक मिलिट्री एक्सरसाइज। अच्छा, भारत और म्यांमार के बीच में जो थल सेना अभ्यास होता है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है इम्बेक्स, ठीक है। और इंदिरा नेवी, ये तो आप जानते ही हैं, इंदिरा नेवी एक नौसेना अभ्यास है जो कि भारत और रूस मिलकर करते हैं। भारत और मालदीव के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम है एक्वेरियन। भारत और ब्रिटेन मिलकर करते हैं कोंकण, ये मैंने आपको बता चुका हूँ। अभी हाल ही में कोप इंडिया नामक जो वायुसेना अभ्यास हुआ है उसे भारत ने पूरा किया किसके साथ? अमेरिका के साथ। अच्छा, भारत और अमेरिका मिलकर वज्र प्रहार नामक एक थल सेना अभ्यास भी करते हैं और एक अभ्यास और भी करते हैं, कौन सा? युद्ध अभ्यास। काजिंद नामक जो थल सेना अभ्यास है इसे भारत और कजाकिस्तान मिलकर करते हैं। नोमैडिक एलिफेंट थल सेना अभ्यास है जो करते हैं भारत और मंगोलिया। अभ्यास मैत्री थल सेना अभ्यास इसे करते हैं भारत और थाईलैंड। भारत और नेपाल के बीच में जो थल सेना अभ्यास होता है उसका नाम है सूर्य किरण। और भारत और मलेशिया के बीच में हरिमऊ शक्ति। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सैन्य अभ्यास हैं जो कि परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं। अच्छा, ये बताओ कि वांचुआ महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन बी। अच्छा, प्रश्न ये भी आ सकता है कि जो वांचुआ महोत्सव है ये असम में किस जात के द्वारा या किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स, तीवा नामक जनजाति है, तीवा नामक आदिवासी है वहाँ पर, जो कि वांचुआ नामक जो ये आ, मतलब फेस्टिवल है उसको मनाते हैं असम में। और वहाँ पर अच्छी फसल की कामना के लिए नृत्य और गीत आदि पारंपरिक अनुष्ठान वो करते हैं इस त्यौहार के दौरान। असम में कुछ और भी महत्वपूर्ण फेस्टिवल हैं जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे कि बिहू, रजनी गबरा, वैसगु, माजुली, देहिंग पटकाई महोत्सव, वैखो और अम्बुवाची महोत्सव। इसमें तीन याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, माजुली, देहिंग पटकाई और अम्बुवाची, ठीक है।
और देखो नमस्ते ओरछा जो महोत्सव है इसका आयोजन होता है मध्य प्रदेश में। और चापचार कुट नामक एक महोत्सव होता है जो कि होता है कहाँ पर? त्रिपुरा में होता है। सिरुई लिली नामक जो महोत्सव है यह लिली जो फ्लावर होता है उससे संबंधित है, इसका आयोजन मणिपुर में किया जाता है। और पांचवा अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव जो कि पिछले वर्ष हुआ था, ये कब हुआ था? नई दिल्ली में हुआ था। हार्नबिल नामक जो महोत्सव है इसे नागालैंड में आयोजित किया जाता है। काला घोड़ा महोत्सव, ये अक्सर यूपीपीएससी का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है कि काला घोड़ा महोत्सव का आयोजन कहाँ पर होता है, तो इसका आयोजन किया जाता है महाराष्ट्र में, याद रखना इसको। मिर्च महोत्सव का आयोजन किया गया था मध्य प्रदेश में। और धानु जात्रा नामक एक महोत्सव होता है जो कि आयोजित होता है कहाँ पर? ओडिशा में। अच्छा ये बताओ कि संग-, संगाई महोत्सव कहाँ पर होता है आयोजित? तो ये होता है मणिपुर में। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि एक्स्ट्रा 20% की जो छूट आपको मिल रही थी फ्रीडम सेल के दौरान सभी मंथली और कंबाइंड PDF पर, वो जो सेल है आज भी जारी है, यानी कि 20% की जो एक्स्ट्रा छूट है ये आज भी आपको दी जा रही है। तो आज लास्ट डेट होगा, कल से इसकी कीमत बढ़ रही है। तो अगर आपने अभी तक इस PDF को परचेज नहीं किया हुआ है तो इसको आप आज ही परचेज कर लीजिएगा डेट बदलने से पहले, यानी कि रात 12 बजे तक। विश्व मच्छर दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स विश्व मच्छर दिवस ये प्रतिवर्ष होता है कब? 20 अगस्त को होता है। और इसका जो उद्देश्य होता है वो क्या होता है? देखो मच्छर से एक बड़ा ही भयानक रोग होता है जिसको कहते हैं मलेरिया, ठीक है। और भारत में मलेरिया उन्मूलन का जो लक्ष्य रख, लक्ष्य रखा गया है वो 2030 तक रखा गया है। हालांकि ये माना जा रहा है कि 2027 के बाद भारत में मलेरिया जो है वो समाप्त कर दिया जाएगा, लेकिन पूरी तरह से इसे उन्मूलित किया जाएगा 2030 में। अब देखो बात यहाँ पर हो रही है मलेरिया के बारे में, तो देखो यहाँ पर जो मच्छर दिवस मनाया गया, विश्व मच्छर दिवस, इसकी थीम याद रख लेना। थीम है reach the zero malaria target and other disease. ये 2021 की थीम है वर्ल्ड मॉस्किटो डे की। तो फ्रेंड्स 1987 में, 1987 में ब्रिटिश डॉक्टर रोनाल्ड रोस ने मच्छरों पर रिसर्च किया था और इसी साल हाइजीन और ट्रॉपिकल मेडिसिन ने 20 अगस्त को मच्छर दिवस मनाने की घोषणा की थी। इस दिन को मनाने का उद्देश्य मच्छरों से होने वाली बीमारियों के बारे में लोगों को जागरूक करना है। याद रखना कि दुनिया की 40% आबादी ऐसी जगह पर रहती है जहां मच्छरों का खतरा अधिक है और हर साल 1 मिलियन से अधिक लोगों की मौत मच्छरों के काटने से होती है। तो मच्छरों को मच्छर मत समझना, मच्छर मामूली नहीं होते हैं। हाल ही में किस डेट को अक्षय ऊर्जा दिवस यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी डे, नवीकरणीय ऊर्जा दिवस के रूप में मनाया गया? तो ये मनाया गया 20 अगस्त को। तो 20 अगस्त को तीन इंपॉर्टेंट डे रहे। एक तो आपका हो गया वर्ल्ड मॉस्किटो डे, दूसरा हो गया आपका रिन्यूएबल एनर्जी डे और एक दिवस और मनाया गया था, आगे मैं आपको बता रहा हूँ। तो फिलहाल रिन्यूएबल एनर्जी डे मनाया जाता है प्रतिवर्ष 20 अगस्त को, याद रखना इसको। तो द फ्रेंड्स, देखो फ्रेंड्स यहाँ पर अक्षय ऊर्जा दिवस के बारे में बात हो रही है, तो इसकी शुरुआत हुई थी 2004 में।
भारतीय नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी और अक्षय ऊर्जा विकास कार्यक्रमों का समर्थन करने और ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों के बजाय इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए 2004 में भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस की स्थापना की गई थी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि 20 अगस्त से ही संबंधित है और इसे कहा जाता है सद्भावना दिवस। तो सद्भावना दिवस कब मनाया गया फ्रेंड्स? तो ये मनाया गया अभी हाल ही में 20 अगस्त को। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट है। 20 अगस्त 2021 को पूर्व पीएम राजीव गांधी की 77वीं जयंती मनाई गई। हर साल इस दिन को स्वर्गीय राजीव गांधी की याद में मनाया जाता है। उनकी मृत्यु के करीब एक वर्ष बाद 1992 में, अच्छा उनकी डेथ कब हुई थी? उनकी डेथ हुई थी 1991 में, ठीक है, 21 मई 1991 पेरम्बदूर नामक स्थान पर, ठीक है, एक आत्मघाती हमला हुआ था और उसी में इनकी हत्या कर दी गई थी। तो 1992 में इसी दिन राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार की स्थापना भी करी गई। और इनका जन्म हुआ था कब? 20 अगस्त 1944। और याद रखना कि 40 वर्ष की उम्र में, सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बन, मतलब बने थे। तो अब तक ये रिकॉर्ड है कि 40 वर्ष की उम्र में अभी देश का पीएम कोई बन नहीं पाया है। और देश के विकास में इनका जो योगदान है वो अतुलनीय है। देश का पहला स्मॉग टायर टावर कहाँ पर लगाया गया है? तो फ्रेंड्स जो स्मॉग टावर है ये देखो ज़्यादातर लगाए जाते हैं चीन में। चाइना का जो एटमॉस्फेयर है बहुत अधिक वहाँ पर जब ख़राब हो गया तो वहाँ पर स्मॉग टावर लगाए गए थे। तो उसी तर्ज में भारत का जो पहला स्मॉग टावर है इसे दिल्ली में लगाया गया है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। और ये बहुत जल्दी यानी कि 23 अगस्त से काम करना भी शुरू कर देगा। और इसका जो उद्घाटन है वो कौन करेंगे? दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। तो दिल्ली के लोगों के लिए यह एक अच्छी खबर है, जल्दी उन्हें प्रदूषण से थोड़ी राहत मिलने वाली है। यहाँ का जो पहला स्मॉग टावर है ये 23 अगस्त से वर्किंग में आ जाएगा। और याद रखना यह करीब एक किलोमीटर के क्षेत्र में हवा को साफ करेगा। इस स्मॉग टावर की क्षमता हर सेकेंड 1000 क्यूबिक मीटर हवा को साफ करने की है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने 19 अगस्त को इस बहुचर्चित प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि मानसून के मौसम के बाद यह स्मॉग टावर पूरी क्षमता से काम करेगा। उन्होंने प्रेस को बताया कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल 23 अगस्त को इस स्मॉग टावर का उद्घाटन करेंगे। सूचना व प्रसारण मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं फ्रेंड्स? तो इसका आंसर हो जाएगा अपूर्व चंद्र। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट है, अपूर्व चंद्र, ठीक है। तो श्रम और रोजगार मंत्रालय में सचिव अपूर्व चंद्र को सूचना और प्रसारण मंत्रालय एमआईबी में ministry of information and broadcasting में सचिव बनाया गया है। उन्होंने उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे की जगह ली है। आपको बता दें कि उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे के पास पिछले एक साल से भी ज़्यादा समय से सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव का अतिरिक्त प्रभार था, ठीक है। तो याद रखना कि MIB ministry of information and broadcasting के जो सचिव बने हैं वो बन गए हैं अपूर्व चंद्र, ठीक है।
ये देखो दो मिठाइयाँ हैं, तो मुंह में पानी आ गया होगा, कोई बात नहीं। देखो सरभुजा और सरपुरिया इनका नाम है, और ये कहाँ की मिठाई है? जी हाँ, वेस्ट बंगाल की। अब इनको भी जीआई टैग मिलेगा। अच्छा, वेस्ट बंगाल की एक और मिठाई जीआई टैग पा चुकी है, जानते हो कौन सी? अच्छा हाँ, वही रसगुल्ला। ठीक है, तो देखो सरभुजा और सरपुरिया मिठाई में ज़्यादा अंतर नहीं होता, दोनों को मतलब एक को भून कर बनाया जाता है, दूसरे को डीप फ्राई किया जाता है, और दोनों ही स्वादिष्ट होती है, नरम होती है, मलाई के साथ परोसी जाती है। और इन्हें जो होता है वो जब वहाँ पर फेस्टिवल चलते हैं बंगाल में तो उस मौके पर इनकी बड़ी डिमांड होती है। और मुख्य रूप से ये आपको मिलेगा नादिया और कृष्णनगर जिले में, पश्चिम बंगाल के। अब यहाँ पर याद रखना कि रसगुल्ले को तो पहले ही जीआई टैग मिल चुका है। ठीक है, भारत और किस देश ने हाल ही में द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जायर अल बहर को पूरा किया है? तो देखो जायर अल बहर ये जो युद्धाभ्यास है, द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास, इसे भारत करता है कतर के साथ। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। कतर की राजधानी कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स कतर की राजधानी है दोहा। ये बताओ कि कतर की मुद्रा क्या है? कतर की मुद्रा, तो देखो कतर में चलता है कतरी रियाल, और वहाँ के पीएम कौन है? पीएम का नाम बताता हूँ आपको। देखो शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल थानी, शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल थानी, ये हैं पीएम कहाँ के? कतर के। तो नाम कतर का छोटा है, ये नाम देखो, ठीक है। तो एनीवे जायर अल बहर का यह दूसरा संस्करण था जो कि 9 से 14 अगस्त के बीच आयोजित किया गया। कहाँ पर? फारस की खाड़ी में। तो क्योंकि ये जायर अल बहर का सेकंड एडिशन था, तो पहला एडिशन कहाँ पर हुआ था? 2019 में हुआ था। कहाँ पर? दोहा कतर में ही हुआ था, यानी कि कतर की राजधानी में। ठीक है, वित्तीय समावेशन सूचकांक, इसको कहेंगे F I I, financial inclusion index, F I I. अब लेकिन इसको लिखते कैसे हैं? एफ आई ही लिखते हैं। तो एफ आई इंडेक्स को किसने जारी किया है फ्रेंड्स? तो फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स को जारी किया गया है रिजर्व बैंक के द्वारा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट है। तो आपको बता दें कि मार्च 2021 को समाप्त होने वाली अवधि के लिए वार्षिक एफ आई इंडेक्स कितनी है? 53.9, जबकि मार्च 2017 को समाप्त अवधि के लिए यह जो इंडेक्स था वो 43.4 था। आरबीआई हर साल जुलाई के महीने में एफआई इंडेक्स को जारी करेगा। तो ये याद रखना एग्जाम में आ सकता है कि एफआई इंडेक्स को, फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स मीन्स वित्तीय समावेशन सूचकांक को रिजर्व बैंक प्रतिवर्ष किस महीने में जारी करेगा? तो याद रखना जुलाई के महीने में। हालांकि इस सूचकांक का कोई बेस ईयर आधार वर्ष नहीं है। और अब बात करते हैं कल पूछे गए प्रश्न की। हालांकि कल, कल तो प्रश्न हुआ नहीं था, लेकिन इसके पहले जो प्रश्न आया था तो उसको करते हैं डिस्कस। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखना विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भारत की रैंक है 142। ठीक है, कुल 180 देशों में जो रैंक है वो कितनी है? एक 142 है और इसे जारी इसे जारी करता है कौन? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ठीक है। और देखिए प्रत्येक वर्ष विश्व भर में 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस भी मनाया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर प्रश्न आया कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है तो आंसर हो जाएगा 3 मई। अगर आया कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में पहला स्थान किसका है तो ये तो आपको आप मुझे बताएंगे कमेंट करके, नीचे कमेंट करके बताओ। तो फ्रेंड्स चलो आपको बता देता हूँ विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में जो टॉप थ्री कंट्रीज हैं कौन कौन से हैं। पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे स्थान पर है फिनलैंड और तीसरे स्थान पर कौन सा है? डेनमार्क। इसे दुनिया की गौशाला भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और अब बारी है आज की क्विज की। ये बताओ कि W E F global energy transition index 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो ये हैं आपके विकल्प। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोग जरूर लिखना और टेलीग्राम पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी। अगर आप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा और पूरे आठ महीने का जो संपूर्ण करंट अफेयर है उसको परचेज करने के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। और हाँ, वीडियो पसंद है तब तब आप इसे प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.